जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। ये एक तीस अंडों का AC plus DC incubator है, यानी कि जब बिजली होगी बिजली पे चलेगा, जैसी बिजली जाएगी ऑटो शिफ्ट हो जाएगा बैटरी पे। ठीक है, ये सिस्टम कुछ इस तरीके से है। यहाँ पे ये इस टाइम बिजली पे चल रहा है, ठीक है, और बैटरी का कनेक्शन फ़िलहाल अभी ऑटोमेटिक ऑफ हुआ हुआ है। ठीक है, ये देखें इन्वर्टर अभी ऑफ है और ये हमारा इस टाइम बिजली पे चल रहा है। ठीक है, इन्वर्टर ऑफ है, बैटरी से अभी कोई करंट नहीं लिया जा रहा। ठीक है, incubator ऑन है क्योंकि हमारी लाइट अभी मौजूद है। ठीक है, ये देखिए लाइट का बटन भी अभी ऑन है। ये मैंने ऑफ किया बटन को, इन्वर्टर ऑन, incubator बंद नहीं हुआ। ठीक है, क्योंकि incubator हमारा ऑन ही है, यूपीएस वाला सिस्टम हो गया। ठीक है, ये देखें इन्वर्टर ऑन हो गया, बैटरी से करंट लेना शुरू हो गया, बैटरी बैटरी से 12 वोल्ट करंट आ रहा है, इन्वर्टर 220 वोल्ट में कन्वर्ट कर रहा है और आगे ये हमारा incubator चल रहा है। ठीक है, ये देखें हमारा incubator इस टाइम बैटरी पे चल रहा है। ठीक है, ये तार हमने इसलिए लगाई है ताकि ऑटो शिफ्ट करे। ठीक है, बैटरी को ऑटो शिफ्ट करे लाइट के जाने पे, जैसे ही हमारा लाइट जाए तो ऑटो शिफ्ट हो जाए बैटरी से। ठीक है, अगर आप ये वायर यूज़ नहीं करेंगे तो आपको मैनुअली तरीके से लगाना पड़ेगा। ठीक है, यानी कि आप घर से बाहर होंगे तो घंटे बाद जब आप आएंगे तो उस टाइम आपको लगाना पड़ेगा ये। ठीक है, इसमें ये तार हमने इसलिए लगाई है कि ताकि ऑटो शिफ्ट हो सके। ठीक है, ये इस टाइम देखें बैटरी पे चल रहा है। ठीक है, ये हमारी वापड़ा गई हुई है। ठीक है, फॉर एग्जांपल ये हमारी वापड़ा आ गई, इन्वर्टर बंद, incubator ऑन। ठीक है, ये एक छोटा सा जादू है। ये जादू हमने किस तरीके से बनाया, क्या हम इसको बना सकते हैं? जी भाई बना सकते हैं। आने वाली वीडियो के अंदर लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डालेंगे, आप वहां से देख के अपना incubator बना सकते हैं। ठीक है, ये अंदर से दिखा देते हैं कि ये किस तरीके से है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं कि इसमें अंडे लगे हुए हैं और नीचे आपने पानी रखना है। ठीक है, अंडों को रोटेट आपने ऐसे भी कर सकते हैं हाथ के साथ, और स्टेप बाय स्टेप अंडे को भी रोटेट कर सकते हैं। ठीक है, ये इसका सिस्टम है। ठीक है, इसके अंदर एक बल्ब और फ़ैन ऊपर लगा हुआ है, नीचे आपने पानी रखना है। ये इसका सेंसर है। ठीक है, आपने incubator को बंद कर देना है। ठीक है, इसका सिस्टम इस तरह से है कि इसका हमने एक ही स्विच बाहर निकाला है। ठीक है, इसको आप बिजली में लगाएंगे। ठीक है, ये मैंने इसको बिजली में लगाया और इसका मैं जैसी बटन पुश करूँगा, ठीक है, ये देखिए हमारा ये incubator ऑन हो गया है। ठीक है, अब ये जैसी ही हमारी लाइट गई, ठीक है, ये हमारा incubator बंद हो गया। ठीक है, अब ये नहीं कि जैसे फॉर एग्जांपल हमारी लाइट आ गई है, ठीक है, तो ये हमें ऑन हो जाएगा। ठीक है, यानी कि लाइट के जाने पे ये ऑटोमेटिक ऑन नहीं होगा। ये ऑटोमेटिक ऑन किस तरीके से होगा, ये इस इन्वर्टर के साथ होगा। ठीक है, ये एक खाली इन्वर्टर है, इसके अंदर हमने कुछ सेटिंग इस तरह से की है। यहाँ से आप बारह बारह वोल्ट को सप्लाई देंगे, यहाँ से ये 220 वोल्ट यानी कि देगा। ठीक है, यहाँ पे अपना incubator लगाएंगे, आपका incubator बैटरी पे चलने लग जाएगा। लेकिन ऑटो शिफ्ट करने के लिए, ठीक है, यानी कि जब बिजली होगी बिजली पे चले, जब बिजली नहीं होगी उस टाइम ये बैटरी पे चले। इसके अंदर हमने कुछ सेटिंग की है इन्वर्टर के अंदर, ठीक है, जिसकी हमने ये तार बाहर निकाली, इसको मैंने फोल्ड किया हुआ है ताकि आपको वीडियो में हर चीज़ वाज़ेह नज़र आए। ठीक है, अब मैं इसको दिखा देता हूँ कि भैया ऑटो शिफ्ट किस तरह से होगा। जो incubator की जो सी ये वाली वायर है, ये वाली निकाल के आपने इधर लगानी है, ठीक है। ये इधर लग गई और जो सी यहाँ से हमने जो इन्वर्टर की बाहर निकाली हुई है ये हम लगाएंगे इधर। इसको बटन को मैं पहले ऑफ कर देता हूँ, ठीक है। ये इधर लग गई, ठीक है। इन्वर्टर के अंदर से जो हमने लगाई हुई थी वो इधर लगा दी, incubator वाली हमने यहाँ पे लगा दी है, ठीक है। अब ये दो इसके पॉइंट हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव, ठीक है। ये 12 वोल्ट की बैटरी है, कोई भी बैटरी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे एक पॉइंट लगाना है और ब्लैक वाला ब्लैक पे, ठीक है। ये आप देख सकते हैं कि हमारा इन्वर्टर भी ऑन हो चुका है और incubator भी ऑन हो चुका है, ठीक है। पहले क्या सिस्टम था कि जब हमारी लाइट जाती थी उस टाइम वो incubator ऑफ हो जाता था, ठीक है। अब ये देखें, अब ये हमारी लाइट इस टाइम है, ठीक है। मैंने इसको बटन दबाया है, इन्वर्टर बंद हो गया, यानी कि हमारी वापड़ा आ गई है। Incubator अब ये इस टाइम चल रहा है हमारा बिजली पे, ठीक है। ये incubator इस टाइम बिजली पे चल रहा है, इन्वर्टर ऑफ है, ठीक है। ये वाला बटन हमारा ऑन है, ठीक है। इस टाइम ये चल रहा है बिजली पे। फॉर एग्जांपल ये हमारी बिजली चली गई, ठीक है, ये बिजली गई है, इन्वर्टर भी ऑटोमेटिक ऑन हो गया और incubator भी हमारा ऑन हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके से ये काम करेगा, ठीक है। मैं इसको दोबारा आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ये देखना, इस बल्ब की तरफ आप देखिएगा, ये देखें हल्का सा यानी कि झटका लगता है, ये देखें, ठीक है। ये मैंने पुश किया, लाइट आ गई है, ये हमारी लाइट चली गई। देखिए हल्का सा झटका लेता है ऑटो शिफ्ट होने में, ठीक है। ये incubator इस टाइम इस तरीके से ये वर्किंग करेगा AC प्लस DC में, ठीक है। इसकी सेटिंग कुछ इस तरीके से हमने अभी मैनुअली रखा हुआ बाहर, इसकी सेटिंग हम इसको यहाँ पे यानी कि एडजस्ट कर देंगे इस incubator को। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक एंड सब्सक्राइब। मज़ीद ये इन्वर्टर किस तरीके से बनता है, क्या हम इसको घर में बना सकते हैं? जी भाई बना सकते हैं। लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो वहाँ से आप भी देख के बना सकते हैं, ठीक है। वैसे अभी मैंने वीडियोज़ अपलोड नहीं की, लेकिन मैं इंशाल्लाह अपलोड करूँगा। लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, वहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।